वीर्य और शुक्राणु एक ही चीज नहीं है। वीर्य semen और शुक्राणु स्पर्म के बीच अंतर। Difference between semen and sperms. और भी semen शुक्राणु के बारे में कुछ जानकारी तथ्य। शुक्राणु स्पर्म शुक्राणु एक सूक्ष्म प्रजनन कोशिका है जिसे सामान्य आंखों से नहीं देखा जा सकता है। शुक्राणु कोशिकाएं संभोग के दौरान महिला प्रजनन तंत्र में प्रवेश कर अंडाणु को निषेचित करने का कार्य करती हैं। शुक्राणु कोशिकाएं सूक्ष्म होती हैं और सामान्य आंखों से दिखाई नहीं देती है। शुक्राणु एक सूक्ष्म कोशिका है जो वीर्य का एक प्रमुख घटक है। शुक्राणु कोशिकाओं को पुरुष यौन कोशिकाओं मेल सेक्स सेल्स के रूप में भी जाना जाता है। शुक्राणु का प्रमुख कार्य महिला शरीर के अंदर अंडाणु एक जी को निषेचित करना है। अतः शुक्राणु को अंडाणु तक पहुंचाने का कार्य वीर्य का होता है। वीर्य एक तरल पदार्थ होता है जो पुरुष यौन अंगों द्वारा निर्मित होता है और शुक्राणु के प्रवाह के लिए माध्यम का कार्य करता है। वीर्य semen वीर्य एक तरल पदार्थ होता है जिसमें शुक्राणु कोशिकाओं के साथ साथ अन्य प्लाज्मा तरल पदार्थ पाए जाते हैं। यह सफेद, थोड़ा पीला, चिकना और चिपचिपा पदार्थ होता है जो कि लिंग से निकलता है, जिसे आसानी से देखा जा सकता है। वीर्य मादा प्रजनन अंग में शुक्राणु कोशिकाओं के संचरण का कार्य करता है। स्खलन के कुछ समय बाद वीर्य एक जेली जैसे चिपचिपे पदार्थ में बदल जाता है। शुक्राणु और वीर्य की visibility semen and sperm visibility. शुक्राणु कोशिकाएं अति सूक्ष्म होती हैं जिन्हें सामान्य आंखों से नहीं देखा जा सकता है। इन्हें देखने के लिए माइक्रोस्कोप का सहारा लेना पड़ता है। लेकिन वीर्य एक सफेद, चिपचिपा तरल पदार्थ होता है जो स्खलन के दौरान लिंग से बाहर आता है। वीर्य को सामान्य आंखों से आसानी से देखा जा सकता है। जितना आप सोचते हैं उससे बहुत कम निकलता है वीर्य। Lot less comes out than you think. स्खलन के दौरान जारी वीर्य की औसतन मात्रा दो और पाँच मिलीलीटर के मध्य लगभग एक चम्मच के बराबर होती है। वीर्य द्रव में लाखों की संख्या में शुक्राणु उपस्थित होते हैं, लेकिन चौंका देने वाली बात यह है कि एक स्खलन में लगभग एक दशमलव पाँच करोड़ से बीस करोड़ शुक्राणु उपस्थित होते हैं, जिनमें से केवल कुछ ही शुक्राणु मादा अंडाणु को निषेचित करने में सफल हो पाते हैं। वीर्य शुक्राणु को लंबे समय तक जीवित रहने में मदद करता है। Semen help sperm live longer. शुक्राणु एक आनुवांशिक वाहक होता है और क्रोमोसोम का एक सेट होता है, जबकि वीर्य में शुक्राणु कोशिकाओं को पोषण देने और उन्हें गति प्रदान करने के अलावा और कोई विशेषता नहीं होती है। वीर्य शुक्राणु को लंबे समय तक जीवित रखने का कार्य करता है। शुक्राणु कोशिकाएं एक महिला के प्रजनन पथ रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर लगभग पाँच दिनों तक ही जीवित रह सकती हैं, लेकिन शुक्राणु शरीर के बाहर केवल कुछ मिनटों के लिए रह सकते हैं। शरीर से बाहर वीर्य।
गर्म पानी या अट्ठानवे डिग्री तापमान के संपर्क में आने पर जम जाता है, जबकि हवा या कठोर सतह पर यह सूखने तक जीवित रह सकता है। सीमन और स्पर्म किससे बनते हैं? Semen and sperm are made up. शुक्राणु स्पर्म की संरचना में हेड, सिर, मध्य भाग, मिड पीस, टेल, पूंछ आदि भाग होते हैं। शुक्राणु हेड, स्पर्म हेड में मुड़े हुए क्रोमेटिन फाइबर, क्रोमेटिन फाइबर्स होते हैं और इसका नाभिक एक्रोसोम, एक्रोसोम से घिरा होता है, जिसमें महिलाओं के अंडाणु के विकास, विस्तार के लिए एंजाइम होते हैं। शुक्राणु के मध्य भाग में एटीपी निर्माण के लिए आवश्यक कई माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं। यह एटीपी शुक्राणु के लिए महिला गर्भाशय ग्रीवा, सर्विक्स, गर्भाशय, यूटरस और गर्भाशय ट्यूब के माध्यम ड्राइव, गति के लिए आवश्यक होती है। स्पर्म टेल, स्पर्म टेल को कशाभिका, फ्लैजेलम के रूप में भी जाना जाता है, जो स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटोसाइट को आगे बढ़ाने के लिए गति प्रदान करता है। वीर्य में वास्तव में पोषक तत्व होते, इट एक्चुअली हैज न्यूट्रिएंट्स, जबकि वीर्य में प्राथमिक घटकों के रूप में शुक्राणु कोशिका, amino acid, vitamin B बारह, vitamin C, enzyme, calcium, ascorbic acid, citric acid, lactic acid, fructose, zinc, magnesium, potassium, वसा, सोडियम और कई अलग अलग प्रोटीन उपस्थित होते हैं। लेकिन ये सभी पोषक तत्व बहुत कम मात्रा में उपस्थित होते हैं। वीर्य और शुक्राणु कहाँ से आते हैं? Where does semen and sperm come from? शुक्राणु का निर्माण वृषण, टेस्टीज द्वारा होता है और यह अधिवृषण, एपिडिडमिस में जमा होता है। अधिवृषण अंडकोश, टेस्टिकल्स के पीछे एक जलाशय के रूप में होता है। इस अधिवृषण से शुक्राणु ऊपर की ओर वास डेफरेंस, वास डेफरेंस के माध्यम से स्खलन नलिकाओं, एजैक्युलेटरी डक्ट्स तक जाता है, जहां से यह तरल पदार्थ वीर्य में मिलने के लिए तैयार होता है। श्रोणी, पेल्विस में वीर्य पुटिका, सेमिनल वेसिकल्स, फ्रुक्टोज प्रदान करती हैं। फ्रुक्टोज एक प्रकार की शुगर है जो स्पर्मेटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ को ऊर्जा देती है। इसके अतिरिक्त पुटिका, वेसिकल्स से निकलने वाले द्रव में protein, ascorbic acid, amino acid, phosphorus, potassium, L carnitine और अन्य पोषक तत्व शामिल होते हैं। पच्चीस प्रतिशत वीर्य का निर्माण प्रोस्टेट द्वारा उत्पादित तरल से होता है। प्रोस्टेट द्रव, प्रोस्टेट फ्लूइड में विभिन्न प्रकार के रसायन होते हैं जो वीर्य को अधिक तरल या पतला बनाते हैं, जिससे शुक्राणु वीर्य में अधिक स्वतंत्र रूप से गति कर सके। प्रोस्टेट से निकलने वाले द्रव में acid phosphate, citric acid, calcium, zinc और मैग्नीशियम आदि शामिल होते हैं। इनमें से जिंक सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि यह शुक्राणु के डीएनए को स्थिर करने में मदद करता है। सीमन के रंग और स्मेल में परिवर्तन का मतलब changes in colour and smell of semen. यदि कोई व्यक्ति नोटिस करने पर पाता है कि वीर्य का रंग में परिवर्तन है या वीर्य से एक अलग प्रकार की स्मेल स्मेल आ रही है तो यह अनेक स्वास्थ्य समस्याओं का संकेत हो सकता है। वीर्य में गुलाबी या लाल भूरे रंग की उपस्थिति, प्रोस्टेट में सूजन या वीर्य में खून की उपस्थिति तथा पीला वीर्य येलो सीमन, थोड़ी मात्रा में मूत्र की उपस्थिति या असामान्य रूप से सफेद रक्त कोशिकाओं डब्ल्यूबीसी के उच्च स्तर की ओर इशारा दे सकती है। इसके साथ ही पीले हरे रंग के वीर्य येलोइश ग्रीन सीमन प्रोस्टेट या प्रजनन अंगों में संक्रमण की सूचना दे सकते हैं। आमतौर पर वीर्य में रसायनों के मिश्रण के कारण एक हल्की गंध फेंट स्मेल आना आम है, लेकिन एक असामान्य गंध तीक्ष्ण मछली जैसी गंध संक्रमण का संकेत हो सकती है। क्या उम्र के साथ वीर्य की गुणवत्ता बदलती है? Does semen quality change with age? एक पुरुष जीवन भर लगातार शुक्राणु का उत्पादन कर सकता है, लेकिन यह प्रत्येक स्थिति में संभव नहीं है। एक अध्ययन के अनुसार बावन वर्ष से अधिक उम्र के पुरुषों में शुक्राणु के उत्पादन में कमी आने की संभावना बावन वर्ष से कम उम्र के पुरुषों की तुलना में अधिक होती है। बीस वर्ष की उम्र के आसपास के पुरुषों में वीर्य का उत्पादन सबसे अधिक मात्रा में होता है और 20 वर्ष के बाद इसके उत्पादन में धीरे धीरे कमी आ सकती है। क्या पूर्व स्खलन एक अलग तरल पदार्थ है? Is pre ejaculation a different fluid? Pre ejaculation fluid pre ejaculation fluid को प्रीकम प्रीकम भी कहा जाता है। इसमें शुक्राणु के पाए जाने की संभावना बहुत ही कम होती है। अधिकांश अध्ययनों से पता चलता है कि प्रीकम में शुक्राणु उपस्थित नहीं होते हैं या बहुत कम मात्रा में होते हैं। प्रीकम में पाया जाने वाला शुक्राणु का निर्माण बहुत मुश्किल से होता है और यह शुक्राणु स्थिर होता है, जिसके कारण इस स्थिति में गर्भावस्था की कोई संभावना नहीं होती है। प्रीकम प्रियम एक काउपर ग्लैंड्स काउपर ग्लैंड्स नामक ग्रंथियों से निकलने वाला द्रव होता है, जो प्राकृतिक चिकनाई के रूप में कार्य करता है। क्या वीर्य से एलर्जी हो सकती है? Can you be allergic to semen? वीर्य से एलर्जी का होना एक दुर्लभ स्थिति है, लेकिन यह असंभव भी नहीं है। वीर्य एलर्जी की प्रतिक्रिया में वीर्य के संपर्क में आने वाली त्वचा पर लालिमा या सूजन जैसे लक्षण प्रकट हो सकते हैं। चूंकि वीर्य में प्रोटीन की उपस्थिति के कारण यह एलर्जी संबंधी प्रतिक्रियाओं को ट्रिगर कर सकता है। इसी तरह की अन्य इंटरेस्टिंग जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सोशल मीडिया पर जुड़े। शुक्रिया।